तो अपन पढ़ रहे हैं Production चैप्टर। Production चैप्टर में अपन ने क्या क्या देखा एक बार रिवाइज करते हैं जल्दी जल्दी और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आवाज क्लियर है ना अभी? आवाज क्लियर है सबको? Okay good, let's start. तो Production के बारे में अपन ने देखा कि Production ये एक ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी है जिसमें अपन रिसोर्सेस को ट्रांसफॉर्म करते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं रिसोर्सेस को और गुड्स एंड सर्विसेज बनाते हैं इनसे। क्यों करते हैं अपन ऐसा? ये ऐसा इसलिए करते हैं अपन क्योंकि अपने को डिमांड सेटिस्फाई करना होता है, सिंपल। इसके बाद अपन ने आग, अगली चीज जो देखी वो था कि <clears throat> मैन कैनॉट क्रिएट डैश। ये डैश तुम भरो, बताओ जल्दी। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। मैन कैनॉट क्रिएट मैटर। तो मैन क्या कर सकता है Production के फॉर्म में? वो क्रिएट या फिर ऐड कर सकता है, सिर्फ क्या कर सकता है? यूटिलिटी ऐड कर सकता है। सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। चार तरीके अपने पास यूटिलिटी ऐड करने के, ठीक है। मैं तुमको एग्जांपल्स देता हूँ, अरे सुनो सुनो, मैं तुमको एग्जांपल देता हूँ, तुम मुझे बताओ कि उस यूटिलिटी का नाम क्या है, टाइप कौन सा, ठीक है। <clears throat> मैं तुमको एग्जांपल देता हूँ। ऑफ सीजन में अवेलेबल करा के देना कोई चीज, ऑफ सीजन में अवेलेबल करा के देना, बिल्कुल सही जवाब, टाइम यूटिलिटी, गुड। अपनी खुद की स्किल्स यूज करना, स्किल्स यूज करना, पर्सनल यूटिलिटी, शाबाश, परफेक्ट आंसर, क्या बात है। उसके बाद अपन ने दो और देखे हैं, रिसोर्सेस को मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में डालना और उनका उनको थोड़ा ट्रांसफॉर्म करना, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में डालना, फॉर्म यूटिलिटी, राइट आंसर। और <clears throat> और लास्ट वाला जो बच गया है वो है एक्सट्रैक्शन कर सकते हैं या फिर अपन ट्रांसफर कर सकते हैं गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह, प्लेस, शाबाश, हवा। उसके बाद अपन ने देखा फैक्टर्स ऑफ Production. अपने पास जो फैक्टर्स ऑफ Production है वो चार है, इनको इनपुट्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चार फैक्टर्स ऑफ Production है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्राइज, ये सारे। Okay okay, good good. Land, land जो है बेसिकली ये सिर्फ अर्थ का सरफेस नहीं आता, सारे नेचुरल रिसोर्सेज भी इसमें आते हैं। लेबर में सिर्फ वही चीजें आती हैं जो आप इकोनॉमिक ह्यूमन एफर्ट जो अपन करते हैं इकोनॉमिक रिवॉर्ड के लिए वो आते हैं सिर्फ। कैपिटल में सारी मैन मेड चीजें आती हैं, मैन मेड गुड्स सारे, और एंटरप्रेन्योरशिप में इसको रिस्क टेकर, मैनेजर, ऑर्गेनाइजर ये सब नामों से जा, जाना जाता है, जो इन तीनों को साथ में लाता है, तीनों फैक्टर्स को मोबिलाइज करता है, कंबाइन करता है। सबसे ज्यादा रिस्क एंटरप्रेन्योर उठाता है। गुड। इसके बाद अपन ने आगे बढ़े और अपन ने इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है वो शुरू किया है, वो है Production function. Production function मतलब बेसिकली इनपुट्स और आउटपुट्स के बीच में रिलेशनशिप। रिलेशनशिप कि अगर मैं एक्स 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 अमाउंट का इनपुट डालूँगा तो मेरे को वाई अमाउंट का आउटपुट मिलेगा। ये है इन दोनों में रिलेशनशिप, इसको बोलते हैं Production function. तो और डिटेल में समझते हैं यहाँ पे relationship between inputs and outputs used by the firm. इसमें आउटपुट जो होते हैं वो आपके वॉल्यूम ऑफ गुड्स और सर्विसेज होते हैं, इनपुट्स जो होते हैं ये डिफरेंट फैक्टर्स जो आपके Production के फैक्टर्स हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइज, ये सब होते हैं। हर इसमें चार ही होते हैं Production प्रोसेस में, लेकिन उनका प्रपोर्शन अलग-अलग हो सकता है, डिपेंड करता है। उसके बाद इक्वेशन देखा, Q is equal to function of L and K, land and capital, generally दो लिए जाते हैं हमेशा इक्वेशन में। फिर Short run, Long run दो पीरियड्स देखे अपन ने, दो टाइम पीरियड्स देखे। अच्छा मैं एग्जांपल देता हूँ, आप मुझे बताओ कौन सा वाला Short run है, कौन सा वाला Long run, ठीक है। इनपुट्स हैं अपने पास, सारे इनपुट्स मैं वेरी कर सकता हूँ, सारे। कौन सा टाइम पीरियड है ये? सही जवाब, सारे इनपुट्स जब आप वेरी कर सकते हैं तो इट इज Long run. और Short run में बेसिकली आपको एटलीस्ट एक इनपुट को फिक्स रखना पड़ता है, और जनरली ये कैपिटल होता है इंडस्ट्रीज में, कैपिटल को अपन फिक्स रखते हैं। तो ये है Short run Long run का कंसेप्ट। फिर कॉब डॉगलस देखा अपन ने, के K into L, L, L to the power A into C to the power 1 minus A, जो ये ए और 1 माइनस ए है या और के है, ये कॉन्स्टेंट्स है, पॉजिटिव कॉन्स्टेंट्स है। इनको ऐसा क्यों लिखते हैं? क्योंकि 3/4 जो कंट्रीब्यूशन है लेबर से आता है और 1/4 कंट्रीब्यूशन कैपिटल से आता है। उसके बाद अपन ने और अच्छी अच्छी चीजें पढ़ी, टोटल प्रोडक्ट, टोटल आउटपुट, मतलब बेसिकली टोटल प्रोडक्ट मतलब टोटल आउटपुट। आप सारे एफर्ट्स डाल के, सारे फैक्टर्स को कंबाइन करके आप कितना आउटपुट प्रोड्यूस कर सकते हो। जैसे मैं 2 यूनिट्स ऑफ कैपिटल यूज करता हूँ और 5 यूनिट्स ऑफ लेबर यूज करता हूँ, तो मैक्सिमम कितना आउटपुट मैं निकाल सकता हूँ, कितना आउटपुट आ रहा है, जनरेट कितना हो रहा है, 29। ये है टोटल प्रोडक्ट। मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट के बारे में देखा। एवरेज मतलब just divided by number of units. जैसे यहाँ पे अपन ने ऊपर ये देखा ना 29, 29 को सिर्फ वेरिएबल फैक्टर से, नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करो, कितने हैं वो।
उसके बाद अपन ने मार्जिनल प्रोडक्ट देखा। मार्जिनल का मतलब होता है एक एडिशन, एक एडिशन जो हो रहा है उसकी वजह से कितना चेंज आया। <clears throat> इसके बाद अपन आगे बढ़े और अपन ने कर्व्स के बारे में पढ़ा। Total product curve basically positively sloped होता है, अपवर्ड स्लोपिंग होता है। मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट के जो कर्व्स है ये इनवर्स यू शेप होते हैं, दोनों भी, दोनों भी इनवर्स यू शेप होते हैं। इसका यू थोड़ा स्लैंग है, उसका जरा फैला हुआ यू है, सिंपल। एमपी और एपी स्टार्ट दोनों सेम पॉइंट से करते हैं। एमपी ज्यादा ऊपर जाता है, जल्दी, ज्यादा जल्दी ऊपर जाता है और ज्यादा जल्दी नीचे भी गिरता है, लेकिन एवरेज जो है वो कंसिस्टेंसी बना के रखता है। <clears throat> फिर इसको अपन ने, इसको अपन ने रिलेशनशिप्स में डाला। तीन रिलेशनशिप्स हैं बेसिकली कि जब भी एपी इंक्रीज हो रहा है तो एमपी हमेशा उससे ज्यादा होना चाहिए, जब एपी डिक्रीज हो रहा है एमपी उससे कम होना चाहिए, और एक पॉइंट पे दो जहाँ पे एवरेज प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है वहाँ पे एमपी और एपी सेम होते हैं। ऐसा क्यों होता है, अपन ने इसका Logic समझा। Logic इसका बेसिकली एकदम सिंपल है। एपी जो है अपना ये एवरेज है मार्जिनल प्रोडक्ट्स का, तो ये भी राइज होता है लेकिन इतना राइज नहीं होता जितना एमपी राइज होता है। ओके, उसके बाद लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शंस पढ़ा। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शंस कहाँ पे अप्लाई होता है, Short run में कि Long run में? जल्दी बताओ। Right answer, right answer. Law of variable proportions, variable proportions, आप जो इनपुट्स डाल रहे हैं ना वो वेरी कर रहे हैं और प्रोपोर्शंस में डाल रहे हो, तो ये Short run में एप्लीकेबल होता है। सही जवाब। तो क्या बोलता है लॉ? लॉ बोलता है कि आपका जो मार्जिनल प्रोडक्ट है ये इवेंचुअली डिक्लाइन करेगा। इस लॉ को तीन स्टेजेस में डिवाइड किया गया है, स्टेज वन, टू, थ्री। स्टेज वन का नाम है इंक्रीजिंग रिटर्न्स। ऐसा इसलिए क्योंकि टीपी जो है आपका ये बहुत ज्यादा रैपिड रेट से इंक्रीज होता है। एमपी जो है ये भी इंक्रीज होता है, लेकिन एक पॉइंट आता है जहां पे एक पीक बनाता है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, और उसके बाद से ये गिरना शुरू होता है। स्टेज वन में ही एमपी गिर जाता है और एपी कंटिन्यूअसली राइज होता है, और जहां पे एपी मैक्सिमम बनाता है उस वहां पे स्टेज वन आपकी खत्म होती है। ऐसा इसलिए होता है, इसका एक्सप्लेनेशन एकदम सिंपल है कि जैसे जैसे आप ज्यादा units of variable factor add कर रहे हो कांस्टेंट क्वांटिटी में फिक्स फैक्टर की, फिक्स फैक्टर जो है ये ज्यादा इंटेंसिवली और इफेक्टिवली यूटिलाइज होगा, ज्यादा इफेक्टिवली और इफेक्टिवली यूटिलाइज होगा। नहीं नहीं, कीन्स नहीं आता यहाँ पे, कीन्स मैक्रो Economics वाला है रे, इधर नहीं आता वो।
<clears throat> तो फिक्स फैक्टर्स जो है वो ज्यादा इफेक्टिवली यूटिलाइज होंगे आपके, जैसे जैसे आप बढ़ा रहे हो वेरिएबल फैक्टर। उसके बाद एक पॉइंट के बाद जहाँ पे मार्जिनल प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है, उसके बाद जो भी लोग आएंगे आपके यहाँ पे काम करने के लिए, उनकी प्रोडक्टिविटी गिरती जाएगी। उनकी प्रोडक्टिविटी इतनी नहीं रहेगी जितने पहले लोग काम कर रहे थे। जैसे कल जो एग्जांपल दिया खेतों का, या फिर ये लैपटॉप का जो एग्जांपल दिया है, एक आदमी जो काम कर सकता है वो बहुत अच्छे से कर सकता है, फिर और दो लोग आएंगे उसकी हेल्प करने के लिए, इनकी प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी इतनी नहीं रहेगी जितनी फर्स्ट वाले की है। उसके बाद और जैसे जैसे एडिशन होते जाएंगे वैसे वैसे आपको डिमिनिशिंग रिटर्न्स देखने मिलेंगे। स्टेज टू में दोनों गिरते हैं, एपी और एमपी दोनों गिरते हैं, और खत्म वहां होती है स्टेज टू जहां पे एमपी जो है आपका जीरो हो जाता है और टोटल प्रोडक्ट हाईएस्ट मारता है, हाई पीक पे जाता है टोटल प्रोडक्ट। <clears throat> इसका एक्सप्लेनेशन एकदम सिंपल है। फिक्स फैक्टर जो है बेसिकली ये इनएडिक्वेट बन जाता है वेरिएबल फैक्टर के कंपैरिजन में। एक ही लैपटॉप है अपने पास, इसलिए एक ही लैपटॉप है अपने पास, इसलिए बारह, दस, पंद्रह लोग नहीं काम कर सकते। गुड, आगे बढ़ते हैं। इनडिविजिबिलिटी ऑफ फिक्स फैक्टर, ये जैसे आपका जो फिक्स फैक्टर है ये इनडिविजिबल है, मतलब डिवाइड नहीं कर सकते इसको। वॉइस ब्रेक हो रहा है, रुक जा रुक जा। गुड, आ गए आ गए, ट्रैक पे आ गए, टेंशन मत लो अभी, ठीक है। Indivisibility of the fact, fix factor, fix factor जो है आपका ये इनडिविजिबल है, आप इसको डिवाइड नहीं कर सकते, इसीलिए ये फर्स्ट रीजन है कि आपको डिमिनिशिंग रिटर्न्स मिलते हैं। सेकेंड रीजन है इम्परफेक्ट सब्स्टिट्यूटेबिलिटी, सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकते आप वापस से। ये फिक्स फैक्टर जो है ये स्कार्स है और इसको सब्स्टिट्यूट नहीं है इसके अवेलेबल आपके पास Short run में, इसीलिए <clears throat> ये दो रीजंस है बेसिकली डिमिनिशिंग रिटर्न्स आपको मिलते हैं। और थर्ड स्टेज में तो सब कुछ गिरता है, एमपी जो है आपका वो तो नेगेटिव में चला जाता है, टीपी भी गिरने लगता है वगैरह वगैरह, ऐसे लॉसेस होने लगते हैं। तो आपको सेकेंड स्टेज तक आके रुक जाना है, ठीक है। ये था अभी तक का रिवीजन जो अपन ने पढ़ा है, यहाँ तक अपन ने पढ़ा। किसी को कोई डाउट है? किसी को कोई डाउट है? बच्चे बोल रहे हैं पढ़ाई करेंगे तो डाउट आएगा, है ना बच्चों? बराबर बोला ना? पढ़ाई की कि नहीं की कल?
शाबाश, स्माइली देख के समझ रहा है तुम्हारा, बहुत ज्यादा की। अरे वाह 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 वाह, हवा इतनी पढ़ाई। एक डाउट है? डाउट नहीं है, अच्छा गुड गुड गुड, बहुत अच्छा। Short run अपन ने देख लिया है अच्छे से, अभी बात करते हैं Long run की। Long run में जाने से पहले आपको एक सिनारियो बताता हूँ, आप खुद सोचो क्या होगा, ठीक है, और उसके बाद आंसर दो कि कैसे कैसे अपने को एक्शंस लेने हैं। ये सिनारियो कुछ ऐसा है, अपना जो कल का खेत था ना, वही वाला सिनारियो है ये, ठीक है। अभी Long run में एक चीज याद रखो, सारे फैक्टर्स, चारों के चारों फैक्टर्स आपके वेरी हो सकते हैं, आप सबको वेरिएबल रख सकते हो, ठीक है। तो सपोज करो एक एक फैक्टर में सैचुरेशन आ रहा है मेरे, एक फैक्टर मैं बहुत ज्यादा यूज कर रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, नए खेत खरीद लूँगा, नए मशीन्स खरीद लूँगा, सिंपल, नए ट्रैक्टर्स, मशीन्स ये सब खरीदूँगा। जैसे ही मैं टेक्नोलॉजी इंप्रूव करता हूँ, टेक्नोलॉजी अपग्रेड करता हूँ, तो मुझे एफिशिएंसी जो है मेरी, प्रोडक्टिविटी जो है मेरी, ये बढ़ जाती है, ठीक है, सिंपल। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, सिंपल है, बहुत बहुत सिंपल क्वेश्चन है। मेरा क्वेश्चन आपसे है ये है कि अगर Long run में मैं इनपुट्स को इंक्रीज करता हूँ, Long run में मैं इनपुट्स को इंक्रीज करता हूँ, तो आउटपुट के साथ क्या होगा? विल इट इंक्रीज और विल इट डिक्रीज और will it remains the same? Will it remain the same? क्या होगा आउटपुट के साथ? सोचो, दिमाग लगाओ। सब कुछ कर सकता हूं मैं, क्योंकि Long run में इन टेक्नोलॉजी के साथ सब कुछ कर सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ। ओके, तो अपने पास जवाब आ चुके हैं। The output, obviously the output will increase, obviously. लेकिन इसमें अगेन तीन केसेस हो सकते हैं अपने पास, तीन केसेस हो सकते हैं अपने पास। आउटपुट इंक्रीज होगा, no doubt about it, long run में आउटपुट इंक्रीज होगा, जैसे जैसे इनपुट बढ़ाओगे आउटपुट बढ़ेगा ही, सिंपल सी बात है। अपने पास लेकिन तीन सिनारियोज हो सकते हैं इसमें। सपोज करो, सपोज करो मैं इनपुट बढ़ाता हूँ 75% से, 75% से मैं इनपुट इंक्रीज कर रहा हूँ, लेकिन जरूरी नहीं है कि आउटपुट भी सेम परसेंटेज से बढ़े। अभी आउटपुट इंक्रीज होगा एग्रीड, लेकिन कितने से इंक्रीज होगा वो अपने हाथ में नहीं है, वो इनपुट्स की एफिशिएंसी के हाथ में कि आपके इनपुट्स, इनपुट जो है कितने एफिशिएंट है, ठीक है। तो तीन केसेस हो सकते हैं। हो सकता है 75% से कम इंक्रीज हो, जैसे आउटपुट में 50% ही इंक्रीज हुआ, हो सकता है 75 परसेंट ही इंक्रीज हो second case, exact same input जितना इंक्रीज हुआ उतना ही आउटपुट इंक्रीज हुआ। और थर्ड केस हो सकता है 75 से ज्यादा हो इंक्रीज, हो सकता है सपोज 100 परसेंट इंक्रीज आया आउटपुट में, इनपुट में 75 परसेंट इंक्रीज की वजह से। गुड, तीनों केसेस हो सकते हैं। आपका जो लॉ है Long run का, ये सिर्फ ये तीन केसेस के बारे में ही दर्शाता है। सिंपल, ये तीन ही चीजें आपके साथ हो सकती है Long run में। Long run का लॉ एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल। तो चलो पढ़ते हैं, इतनी तारीफ कर ली, अभी लॉ पढ़ते हैं। <clears throat> इसका नाम है, Long run के लॉ का नाम है law of returns to scale. जब भी मैं स्केल की बात करता हूँ या चेंज इन स्केल की बात करता हूँ, इसका मतलब होता है कि मैं सारे फैक्टर्स ऑफ Production को भारी भरकम मात्रा में बहुत अलग अलग प्रपोर्शंस में, डिफरेंट प्रपोर्शंस में चेंज कर सकता हूँ। मतलब बेसिकली लेमैन टर्म्स में बोले तो स्केल, जब भी मैं चेंज इन स्केल बोलता हूँ तो इसका मतलब मैं कुछ ज्यादा बड़ा चेंज कर रहा हूँ, सिंपल। तो इसीलिए ये कब हो, कब पॉसिबल है ये होना? ये पॉसिबल है सिर्फ Long run में, इसलिए इसका नाम है law of returns to scale, कि आप मेजर चेंजेस ला रहे हैं तो आपके रिटर्न्स कैसे कैसे होने वाले हैं, ठीक है। तो <clears throat> आपके जो तीन मैंने आपको बताया, तीन कंडीशंस हो सकती हैं आपके पास, तीन टाइप्स के आपके पास रिटर्न्स मिल सकते हैं। When a proportional increase in all inputs results in an increase in the output by same proportion, जितना इनपुट में इंक्रीज हुआ उतना ही सेम प्रपोर्शन से आउटपुट इंक्रीज हुआ, सेम प्रपोर्शन, इसको बोलते हैं constant returns to scale, CRS, constant returns to scale. जितना इनपुट इंक्रीज हुआ उतना ही सेम प्रपोर्शन से आपने आउटपुट इंक्रीज किया है। तो इन तीनों में से मुझे बताओ कौन सा वाला परसेंटेज सीआरएस है, कौन सा वाला इनपुट आपका 75 से बढ़ रहा है, आउटपुट में कौन सा परसेंटेज है जो दिखाता है कि सीआरएस है? बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। सीआरएस ये है, सेम जितना इनपुट चेंज हुआ उतना ही आउटपुट चेंज हुआ, सेम प्रपोर्शन से इंक्रीज दोनों में आया, सेम प्रपोर्शन से इंक्रीज आया है। बहुत अच्छा, ये है constant returns to scale, CRS, ठीक है। फिर इसके बाद अपने पास दो बचे हैं, एक है आईआरएस मतलब इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल और एक है डीआरएस मतलब डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल। वो पढ़ते हैं अपन बाद में, बाद में पढ़ते हैं। तुम थोड़ा दिमाग लगाओ और मुझे बताओ 50% वाला क्या होगा, इंक्रीज या डिक्रीज क्या होगा 50% वाला?
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। <clears throat> 50% वाला जो है आपका ये होगा DRS, decreasing returns to scale, diminishing नहीं, decreasing, decreasing returns to scale, और ज्यादा 100% वाला होगा इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल। ये तीन चीजें ही आपको पढ़नी है, बहुत सिंपल है, ठीक है। कांस्टेंट पढ़ लिया, इंक्रीज अपन देखते हैं। सबसे पहले डिक्रीज की बात करते हैं। डिक्रीज क्यों हुआ? आपने इनपुट्स तो इतने अच्छे से बढ़ाए, 75% चेंज किया आपने इनपुट्स, लेकिन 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 आपका आउटपुट जो है वो सिर्फ 50% से ही चेंज हुआ, ऐसा क्यों हुआ? ठीक है, तो डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल पहले थ्योरी पढ़ते हैं, उसके बाद इसका Logic भी दिया है कि ऐसा क्यों होता है Long run में। DRS holds when a proportional increase in all inputs results in an increase in output. Output increase होता है, और एक बार सुन लो, आउटपुट इंक्रीज होता है लेकिन स्मॉलर प्रपोर्शन से। जितना इनपुट बढ़ा उससे स्मॉलर प्रपोर्शन में आपका आउटपुट इंक्रीज हुआ। इसको बोलते हैं DRS, decreasing returns to scale, जो कि है आपका 50%। इनपुट बढ़ाया आपने 75% से, आउटपुट सिर्फ बढ़ा 50% से, ठीक है। 75 से कम होगा वो सब डिक्रीजिंग में जाएगा, एग्जैक्ट 75 होगा वो कांस्टेंट में जाएगा, और बाकी बचा हुआ जो उससे ज्यादा होगा वो, वो आईआरएस में जाएगा, increasing returns to scale. Logic समझते हैं, Logic ऐसा क्यों होता है, डीआरएस क्यों होता है। अभी Long run में तो अपने पास चीजें हैं सब अवेलेबल, लेकिन फिर भी ऐसा क्यों होता है कि आपको Long run में भी डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल देखने मिलते हैं। सिंपल सी बात है, ये सब होता है इंटरनल डिफिकल्टीज की वजह से, इंटरनल डिफिकल्टीज की वजह से। एक सेकेंड, इंटरनल डिफिकल्टीज की वजह से। इंटरनल डिफिकल्टीज क्या क्या आ सकती है? Increasing difficulties of management, coordination, control, ये सब। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो बॉस है ये दोनों को डांट रहा है, एक, एक कान से सुन रहा है, दूसरे कान से निकाल रहा है, और एक तो रोने लग गया बेचारा। <clears throat> तो ये हो सकता है डिफिकल्टीज ऑफ मैनेजमेंट बहुत कॉमन है होना। इसकी वजह से आपका अगर मैनेजमेंट ही अच्छा नहीं है, इंटरनल, इंटरनली प्रॉब्लम है आपके ऑर्गेनाइजेशन में, तो आप कितना भी टेक्नोलॉजी बढ़ा लो, कितना भी कुछ भी कर लो, कैपिटल इन्वेस्टमेंट वगैरह वगैरह, आपको डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल देखने मिल सकते हैं। ऐसा जनरली कब होता है? जनरली जब हद से ज्यादा आपकी एंटरप्राइज बढ़ जाती है, वेरी लार्ज साइज हो जाता है आपके एंटरप्राइज का, and it it becomes difficult for you to manage it with the same efficiency as before, तो तब जाके आपको डिक्रीजिंग रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, और एक बार सुन लो, आउटपुट इंक्रीज होता है।
इनपुट इंक्रीज होता है, आउटपुट भी इंक्रीज होता है, आउटपुट डिक्रीज नहीं होता। भले यहाँ पे नाम डिक्रीजिंग है, इसका मतलब ये नहीं कि आउटपुट आपका डिक्रीज हुआ, इंक्रीज कम परसेंटेज से हुआ, कम प्रपोर्शन से हुआ, इसलिए इसको डीआरएस बोलते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा रियल लाइफ, दो एग्जाम्पल्स हैं बेसिकली, मैंने शायद बताया भी होगा कभी, लेकिन और एक बार सुन लो, कोई बात नहीं। नोकिया के बारे में कभी बताया मैंने आपको? नोकिया, नोकिया याद करो, याद करो, बताया था क्या? अच्छा, नहीं बताया, सिंपल, गुड। दो हज़ार, 2000 से लेके 2010 तक मोनोपोली पढ़ते हैं ना अपन, मोनोपोली, ये नोकिया बेसिकली मोनोपोली नहीं था, लेकिन लार्जेस्ट मार्केट शेयर था इसका, लार्जेस्ट मार्केट शेयर था पूरे इंडिया में इसका, मोबाइल सेक्टर में बेसिकली लार्जेस्ट मार्केट शेयर था। अगर मोबाइल खरीदना था उस टाइम पे तो सिर्फ दो ही ब्रांड्स थे जो जिस पे लोग भरोसा करते थे, एक था नोकिया और दूसरा था सैमसंग। नोकिया के फोन्स के तो इतने क्रेजी थे लोग, इतने क्रेजी थे कि उस टाइम पे जो मोबाइल ग्यारह ग्यारह हजार रुपए में मिलता था, जो सैलरी वाले लोग रहते थे वो एफ डी आर डी वगैरह करते थे, हर महीने की सेविंग्स ऐसे करते थे और खरीदते थे। इतना क्रेज था लोगों में नोकिया के मोबाइल्स का, इतना खतरनाक क्रेज था। लेकिन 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 2010 के बाद सिनारियो चेंज हुआ, मार्केट में एंड्रॉयड आया, मार्केट में एंड्रॉयड आया। नोकिया आपकी जानकारी के लिए बता दूं, सिम्बियन ओएस पे काम करता है। सिम्बियन ओएस मतलब एक उनका ही बनाया हुआ ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है, उस पे वो काम करता है। नोकिया अपनी अकड़ में रहा, नोकिया ने खुद को चेंज नहीं किया। 2010 के बाद उसने सोचा इतना अच्छा 10 साल तक अपन कंटिन्यूअसली लार्जेस्ट मार्केट शेयर में, ये एंड्रॉयड एंड्रॉयड कुछ नहीं उखाड़ने वाला अपना। लेकिन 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 वो बोलते हैं ना, समय के साथ जो बदलता नहीं है उसको समय बर्बाद कर देता है। 2015 में ठीक यही हुआ। 2015 में नोकिया एक टाइम पे जो राजा था, मिर्जापुर का जो किंग था एक टाइम पे, पूरे इंडिया में जो किंग था मोबाइल का, वो 2015 में बैंकरप्ट हो गया। बैंकरप्सी के मतलब स्टेज तक पहुंच गया था। फिर माइक्रोसॉफ्ट ने उसको खरीदा, वो अलग चीज है, लेकिन internal difficulties, decreasing returns to scale, internal difficulties की वजह से ये होता है। अगर आपके मैनेजमेंट में डिफिकल्टीज है, आपका मैनेजमेंट अकड़ू है, बदलना नहीं चाहता, तो यही होगा।
सिंपल। और एक एग्जांपल देता हूँ, 2010 के बाद से तो बेसिकली माइक्रोमैक्स बहुत हिट गया, बहुत खतरनाक तरीके से हिट गया। जितना अभी एम आई हिट गया है ना, उतना ही सेम, उससे ज्यादा मैं बोलना चाहूंगा उल्टा माइक्रोमैक्स हिट गया था। सैमसंग और माइक्रोमैक्स दो ही नाम थे। सैमसंग कंसिस्टेंट है, बिल्कुल रिस्क नहीं लेता, जो जो भी समय चेंज हो रहा है वैसे वैसे वो चेंज होता रहा है। सैमसंग की तो कहानी एकदम मस्त है, इसके बाद सुना तो ये कंप्लीट करते हैं। <clears throat> तो सिंपल सी बात है कि अगर आप चेंज नहीं करते हो, मैनेजमेंट आपका अच्छा नहीं है, तो आप इनपुट्स कितने भी लगा लो, आपको आउटपुट जो है वो स्मॉलर प्रोपोर्शन में देखने को मिलते हैं और धीरे धीरे करके ये आपके लिए हानिकारक बन जाते हैं। सेम चीज हुई थी कोडक के साथ। किस किसने ये ब्रांड सुना है? कोटक बैंक नहीं, कोडक। कोडक सुना है किसी ने? एनीवन? क्या करता है ये कोडक? करता था मतलब क्या करता था कोडक? Any idea? क्या बोल रही है तल? येलो कलर, कलर वलर नहीं पता मेरे को। राइट आंसर कैमरा। कैमरा के रोल्स बनाता था, कैमरा के रोल्स बनाता था, फिल्म रोल्स जो रहते हैं ना बेसिकली वो बनाता था। सुनो सुनो सुनो, अभी ये डिजिटल कैमरा वगैरह ना ये सब अभी अभी आए हैं, दस साल हुए सिर्फ अभी अभी। कैनन वगैरह ये सब अभी अभी फेमस हुआ है डिजिटल कैमरास। उससे पहले 1950 से लेके 1950 से भी पहले से लेके 2000 मेरे ख्याल से 5-6 तक पूरे वर्ल्ड में, हाँ, पूरे वर्ल्ड में, सिर्फ इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में ऑलमोस्ट 90% इसका मार्केट शेयर था, ऑलमोस्ट 90% फिल्म रोल्स में, क्योंकि लोग लोगों की शादियां वगैरह होती हैं, बच्चे वगैरह होते हैं, तो अच्छे अच्छे फंक्शंस होते हैं, तो उनको वो सब मेमोरीज कैप्चर करने होते हैं। ऑफ कोर्स कैमरा तो लगेगा, कैमरा लगेगा तो उस टाइम पे फिल्म रोल्स आते थे जो कैमरा में डालने पड़ते थे, और वो रोल्स हंड्रेड यूजेस या फिर फिफ्टी से पिक्चर्स निकलते थे। उसके बाद वो रोल आपको डेवलप कराने के लिए देना पड़ता था और उसके बाद नया रोल लेने का, राइट, ब्राउन कलर का रहता था। एक टाइम पे 90% मार्केट शेयर वाला, वर्ल्ड में 90% मार्केट शेयर वाला कंपनी <clears throat> आज जब से डिजिटल ये हुआ है, कैमरास वगैरह आए हैं, आज इसका नामो निशान नहीं है। इतना इतना मतलब ये बोल सकते हैं आप, इसका पूरा फेम जो है पूरा निकल चुका है कि बच्चों को पता भी नहीं होता, आधे से ज्यादा बच्चों को पता भी नहीं है कि ये क्या होता था कोडक।
यस, बहुत अच्छा। लेकिन अभी रोल्स बनते नहीं है, सारे लोग बेसिकली डिजिटल कैमराज ही यूज करते हैं, मोबाइल फोन है आपके पास, तो क्यों आपको कुछ चाहिए? वही मैं बोल रहा हूँ आपको, अगर आप समय के साथ नहीं बदलते हो, अपॉर्चुनिटी थी, आप भी डिजिटल, डिजिटलाइज कर सकते थे, लेकिन आप नहीं बदले तो फिर decreasing returns to scale again. कितना भी इनपुट बढ़ा लो, आउटपुट उतने प्रपोर्शन से नहीं बढ़ेगा। Difficulties of management, coordination, control वगैरह वगैरह वगैरह। क्या बोल रहा है? टीवी निकाला है अभी, टीवी का नहीं पता मेरे को, पर वो कंपनी अभी इतनी नहीं चलती। 90% मार्केट शेयर था रे वर्ल्ड का, सोचना। नॉट फेमस, इतना फेमस नहीं रहा वो, आधे बच्चों को पता भी नहीं है क्या रहता है। कुछ बच्चे तो इतने भारी है, कुछ बच्चे तो सोच रहे रहेंगे sir Kotak bank, Kotak bank है कि नहीं? कौन कौन था जिसके मन में ये आया <laughs> कोटक बैंक के बारे में बोल रहे? सच्ची बताओ, बताओ जरा नमूनो कौन कौन है? अरे रे भगवान, गुड। देखो कितना फेम इसका निकल चुका है। <clears throat> उसके बाद अपने पास लास्ट जो चीज है वो है increasing returns to scale. Theory एकदम सिंपल है। When a proportional increase in all inputs results in an increase in output by a larger proportion. Output जो है आपका ये लार्ज प्रपोर्शन से चेंज होता है, इंक्रीज होता है। इसको बोलते हैं, इस Production function को बोलते हैं increasing returns to scale, IRS। ठीक है, सिंपल। तो अपना जो एग्जांपल था बेसिक वाला 75, कहाँ गया वो? ये भगवान, एक्सेल में कुछ मिले टाइम से, ये रहा 75 से ज्यादा सिर्फ 100 है, तो ये वाला इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल है, सिंपल। ऐसा क्यों होता है लेकिन इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल ऐसा क्यों होता है? सिंपल सी बात है, रीजन एकदम सिंपल है। जो फर्स्ट रीजन था वहां पे Short run में जो आपके लिए, अ, स्टैग्नेंसी का रीजन था, आपके डिमिनिशिंग रिटर्न्स का रीजन था, इनडिविजिबिलिटी ऑफ फैक्टर्स, वही सेम रीजन यहाँ पे आपके ग्रोथ का है। ये आपकी ग्रोथ दिखाता है basically. Reasons for increasing returns to scale is the indivisibility of the factors. मतलब क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं मैं, ये समझो, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज ये है खेत वाला सीन, ठीक है, खेत वाला सीन। आपके यहाँ पे अभी सैचुरेशन हो चुका है। सपोज करो अभी पांच ही लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, पांच ही लोग काम कर रहे हैं मैक्सिमम एफिशिएंसी पे। उसके बाद आपने एक ट्रैक्टर लेके आए, ये है कुछ इस तरह से ट्रैक्टर जो दिखता है आपका, ठीक है। ये देखो धुआं, ट्रैक्टर का धुआं है वो, और ये है ट्रैक्टर आपका। बहुत अच्छा। ये ट्रैक्टर जो आपने लेके आए हो, इसकी वजह से आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी और इनिशियल स्टेजेस में आप इस ट्रैक्टर को फुल फ्लेज इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, क्योंकि लैंड बहुत छोटी सी है और इसकी कैपेसिटी जो है ट्रैक्टर की वो बहुत ज़्यादा है। इसकी कैपेसिटी इतना काम करने की है, लेकिन आप इससे इतना ही काम करवा रहे हो। तो जैसे जैसे आप लैंड बढ़ाते जाओगे, जैसे जैसे वेरिएबल वेरिएबल फैक्टर्स जो है आपके सारे बेसिकली वेरिएबल फैक्टर्स है, जैसे जैसे आप बढ़ाते जाओगे वेरिएबल फैक्टर्स, इसकी एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, ज़्यादा एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी। तो सिंपल रीजन है, इसी वजह से इसी वजह से आपकी जो एफिशिएंसी है लार्ज आउटपुट प्रोड्यूस करने की, ये बढ़ती जाती है इनडिविजिबिलिटी ऑफ फैक्टर्स की वजह से। If all the factors are perfectly divisible, increasing returns may not occur. क्यों ऐसा क्यों बोलने की कोशिश कर रहे हैं वो? इंक्रीजिंग रिटर्न्स क्यों नहीं हो सकता है अगर सारे फैक्टर्स डिविजिबल हो परफेक्टली? तो सिंपल सी बात है, अगर सपोज करो आप एक ये फैक्टर जो है आपका मशीन जो है, ये ट्रैक्टर जो है, ये डिविजिबल है, मतलब कोई लेबरर सिर्फ धुआं यूज करेगा, कोई लेबरर सिर्फ इंजन यूज करेगा, कोई लेबरर सिर्फ आपका टायर्स यूज करेगा, कोई लेबरर्स यहाँ पे जो वो कांटे कांटे लगे रहते हैं ना सोइंग के लिए, वो यूज करेगा। अगर ऐसा होता तो आपको कभी भी इंक्रीजिंग रिटर्न्स नहीं मिलते थे, क्योंकि हर इंसान कोई अलग चीज कर रहा है, मैक्सिमम एफिशिएंसी तक कभी पहुंच ही नहीं पाओगे आप, और इसी की वजह से आपको इंक्रीजिंग रिटर्न्स होने के चांसेस जीरो है। जब ये सेम रीजन जो है आपका, ये Short run में आपके लिए बेनिफिट नहीं होता, ये Short run में आपके लिए एक हर्डल बनता है, और ये सेम रीजन आपके लिए Long run में आपके लिए बेनिफिट का काम करता है, क्योंकि आप अभी तक एफिशिएंसी, मैक्सिमम एफिशिएंसी तक पहुंच ही पहुंचे ही नहीं हो। जब तक आप मैक्सिमम एफिशिएंसी तक पहुंचोगे तब तक आप और इनपुट्स बढ़ा दोगे, क्योंकि सब कुछ वेरिएबल है ना अभी। तो एक ट्रैक्टर की जगह आपने और दो तीन ट्रैक्टर ले लिए, अभी भी मैक्सिमम एफिशिएंसी तक पहुंचना अपना बाकी है। तो इसी की इसी रीजन की वजह से जितना जितना आप इनपुट इंक्रीज करोगे उससे कहीं गुना ज्यादा आपका आउटपुट ज्यादा प्रपोर्शन में इंक्रीज होगा। और ये सेम चीज सारे इनिशियल स्टेजेस पे सारे फर्म्स ऑब्जर्व करते हैं Long run में, इनिशियल स्टेजेस पे। लेकिन जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हो, मैच्योर होते जाते हो, वैसे वैसे आपको डिक्रीजिंग रिटर्न्स देखने मिलते हैं। जैसे नोकिया मैंने बताया ना अभी, नोकिया के साथ भी ऐसा ही हुआ। 2010 से ले 2000 से लेके 2010 तक इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल थे, जितना डालो उतने उससे ज्यादा आउटपुट। सिम्बियन ओएस मार्केट में मोस्ट पॉपुलर, लेकिन उसके बाद मैनेजमेंट डिफिकल्टीज की वजह से ये गिर गया। जो टिके रहे वो टिके हैं। जैसे टिका कौन रहा, जो पहले भी था और इन्फिनिटी तक रहेगा, वो है शायद सैमसंग। यस, सैमसंग।
पहले भी था, जब एंड्रॉयड नहीं था तभी भी ये चलता था, जब एंड्रॉयड है तभी भी ये चलता है। और अभी इसको पता चल गया है कि इसका कंपटीशन अभी मोबाइल्स में नहीं है इतना। कितना भी आप अच्छा अच्छा मोबाइल ला लो, गैलेक्सी वगैरह जो भी है, तभी भी आपको कंपटीशन बहुत ज्यादा है। तो मोबाइल से ये अभी धीरे धीरे मार्केट अपना कम कर रहा है। और कहाँ पे शिफ्ट कर रहा है मार्केट, आपको पता है? एनी गेसेस कहाँ पे शिफ्ट हो रहा है इसका मार्केट? नहीं नहीं, वियरिंग अपैरल्स में ही है, जिसको आप पहन सकते हो वो चीज वियरिंग अपैरल्स में ही है, टीवी एसी नहीं, वियरिंग अपैरल्स। अरे guess, come on, smart watch. अरे कितना simple, right? Smart watches, smart watches, Galaxy Gear, Galaxy Active वगैरह वगैरह वगैरह। हर महीने इनको 9%, ऑलमोस्ट 9% इंक्रीज देखने को मिल रहा है अपने सेल्स में स्मार्ट वॉचेस की, क्योंकि इनको पता है इनका मार्केट यहाँ पे अभी ग्रो कर रहा है। तो इन्होंने बहुत दिमाग लगाया और यहाँ पे वो शिफ्ट हो गए हैं। मतलब ऐसा नहीं कि मोबाइल्स नहीं बना रहे, मोबाइल बना रहे हैं, लेकिन स्मार्ट वॉचेस पे ज्यादा ध्यान है, स्मार्ट वॉचेस से उनको ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है, ये बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। मोबाइल का तो उनका नेगेटिव में जा रहा है, मतलब डिक्लाइनिंग फेज पे है, उनका मार्केट शेयर धीरे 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 कम हो रहा है। अभी लीडिंग पे जो है वो है एम आई, शाओमी एस ट्वेंटी, क्या वही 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 डिक्लाइनिंग है, लेकिन रे शाओमी इतना इतना बड़ा कॉम्पिटिटर है आपके पास, शाओमी। सैमसंग ये सबसे पहली बात कोरियन कंपनी है, ये चाइनीज नहीं है। भले ही वो चाइना में अपना माल बनाते, लेकिन कंपनी चाइनीज नहीं है। हाँ अच्छा, बहुत अच्छा। अरे आपसे मैंने कभी पूछा ही नहीं, आप कौन से कौन से ब्रांड का मोबाइल यूज करते हैं? कौन कौन है ओप्पो वीवो वाले, कौन कौन है? सबसे पहले तो वो हाथ उठाओ, ओप्पो वीवो वाले कौन कौन है, सबसे पहले उनका नाम सुनना है मेरे को। कौन कौन है ओप्पो वीवो? शाबाश, फुल हवा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, क्या बात है। पोको, मोटोरोला, अरे वाह वाह, हवा, लेनोवो का ब्रांड है वो Motorola. M I, M I, Redmi Note, हवा, good. M I, Vivo, Oppo, हवा, मुस्ती हवा। मेरा लेकिन मैं चेंज करने वाली हूँ, सैमसंग लेने वाली। अच्छा, बहुत अच्छा। ये है बड़े लोग, <laughs> गौर से देखो इनको, जो लॉकडाउन में भी, अरे हाँ आईफोन भूल कैसे गए अपन, आईफोन यूजर। कौन सा आईफोन है आपके पास रिद्धि? 11, 12, 13, 14, 20, 21, कौन सा है? अच्छा ऐसी, अरे वाह मस्त, ऐसी बहुत अच्छा, मेरे को भी पसंद आया ऐसी।
Good good good, very good. <clears throat> मेरे, मैं यूज करता हूँ आसूस का। आस-, मैंने बहुत रिसर्च करके फोन खरीदा और तीन साल हो गए अभी वो फोन यूज कर रहा हूँ, नो इश्यूज। बताया था मैंने। हाँ, आसूस वाले अपन सोच समझ के डिसीजन लेते हैं। उगज आमिर खान भी की दिखा या फिर कोई आपको और कोई दिखा करीना कपूर की चलो मोबाइल खरीदने। हाँ, ओप्पो वीवो ऐसे ही चलते हैं ज्यादातर। <clears throat> गुड, चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये थे तीनों रिटर्न्स टू स्केल, ठीक है। तो आप सबसे मैं पूछना चाहूंगा, अभी अपने पास सत्रह बच्चे हैं क्लास में, सबसे पूछना चाहूंगा क्या आप सबको तीनों स्केल्स समझे हैं? Long run बेसिकली लॉ पूरा समझा है क्या? Everyone has to answer. समझा है तो यस, नहीं समझा है तो नो, इट्स दैट सिंपल। बाकी बच्चे एक एक को पकड़ना पड़ता क्या अभी? गुड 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 गुड। तो Short run वाला जो कॉब डॉगलस फंक्शन था ना, वो कुछ इस तरह से था। कॉब डॉगलस अभी भी यहाँ पे भी Long run में भी है। कॉब डॉगलस वाले जो हैं ये Short run में कुछ इस तरह से फॉर्मूला दिए थे, जहां पे उन्होंने एक दो फैक्टर्स, दो पॉजिटिव कॉन्स्टेंट्स यूज किए थे, के और ए। एक ही आ, मतलब ए बेसिकली क्यों यूज किया, क्योंकि एक ही चीज आप चेंज कर सकते हो, ये Short run की चीज है, एक ही चीज आप यूज कर सकते हो, वेरी कर सकते हो Short run में। अभी इन्होंने दो की जगह के और ए के जगह और एक कांस्टेंट नया ऐड किया है, वो है बी। के, ए एंड बी। अभी तीन कॉन्स्टेंट्स यूज करते हैं पॉजिटिव कॉन्स्टेंट्स, क्योंकि आप कैपिटल भी चेंज कर सकते हो और लैंड लेबर सब कुछ चेंज कर सकते हो, और ये कांस्टेंट तो आता ही आता है, और ये है आपका आउटपुट। तो इन्होंने कुछ यहाँ पे इस तरीके से दिया है कि ए प्लस बी अगर ग्रेटर देन वन है तो इसका मतलब इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे लिख लेते हैं समरी, ए प्लस बी अगर ये ग्रेटर देन वन है इसका मतलब आईआरएस। अभी आप सब जन आंसर देंगे, ठीक है। ए प्लस बी, सपोज करो ए प्लस बी जो है ये इक्वल टू वन है, तो कौन सा आएगा, ये इक्वल टू वन है, कौन सा आएगा, सीआरएस, आईआरएस, डीआरएस। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, CRS, constant returns to scale. और लास्ट वाला जो बचा यहाँ पे आएगा डीआरएस, ए प्लस बी, लेकिन यहाँ पे साइन कौन सी आएगी, यहाँ पे साइन कौन सी आएगी, साइन, साइन ढूंढो ढूंढो मोबाइल में साइन मिल रही है क्या? लेस देन, अच्छा <laughs> नहीं मिली मोबाइल में साइन, ओके लेस देन वन, शाबाश, गुड। तो ये है कॉब डॉगलस के फंक्शन की समरी, कुछ इस तरह से। ग्रेटर देन वन है ए प्लस बी, तो increasing returns A plus B equal to one है। ये दोनों पॉजिटिव कॉन्स्टेंट्स मिला के कितना है वो बता रहे हैं। ये बेसिकली मैंने आपको बताया है ही कॉब डॉगलस ने जो फंक्शंस निकाले हैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए, ये बहुत ज्यादा स्टैटिस्टिकल स्टडी के ऊपर बेस्ड है, जो Economics में एक्सटेंसिवली यूज होते हैं, एक्सटेंसिवली। तो ये मस्त है, दोनों दोनों फंक्शंस बहुत एक्सटेंसिवली यूज होते हैं। गुड, एनी डाउट्स एनीवन? कोई चीज आपको समझी नहीं है? कोई चीज आपको समझी नहीं है, ऐसा कुछ है? Logic समझा है सबका तो वो मेन चीज है। Logic logic logic, ठीक है, रट्टा वट्टा मत मारो, Logic समझो। आगे बढ़ते हैं फिर, चलो ऑल क्लियर। तो आज क्या, आज अल्टरनेट डे है क्या? ओहो ओ भाई, ओ ओ भाई, ओ, ओ, ओ किधर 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 पहुंच रहे? ध्यान दो, ध्यान दो, हे ध्यान दो, एक ही पेज का लेसन बचा है, ध्यान दो जरा। <clears throat> टेंशन मत लो, मैं सिर्फ पांच ही मिनट पढ़ाने वाला हूँ और ध्यान दो। लेकिन अगर तुमने पांच मिनट मस्ती की तो फिर मैं आगे के पंद्रह मिनट खराब करूंगा तुम्हारे। <laughs> याद रखना, पांच मिनट तक मेरे को सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड कमेंट चाहिए, ठीक है? <clears throat> ध्यान दो, जैसे अपन ने इनडिफरेंस कर्व्स पढ़ा था ना, वैसे ही सेम चीज यहाँ पे है Production ऑप्टिमाइजेशन में। इनडिफरेंस कर्व क्या है, अपने पास कुछ बच्चे नए हैं तो इसलिए मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ इनडिफरेंस कर्व्स क्या है। और उसके बाद होमवर्क आपका सैटरडे संडे में यही है, कल क्लास नहीं है बेसिकली, मंडे को क्लास होगा अपना। तो आपका सैटरडे संडे में होमवर्क यही है कि आपको इनडिफरेंस कर्व का पूरा चैप्टर अच्छे से रिवाइज करना है। तब तक नहीं, जब तक ये नहीं करोगे तब तक ये बाकी का जो पोर्शन बचा हुआ है ये समझ में नहीं वाला है, ठीक है। तो ध्यान दो, इनडिफरेंस कर्व एक बार रिवाइज भी करते हैं यहाँ पे। इनडिफरेंस कर्व मतलब एक ऐसा कर्व बेसिकली जिसपे जो भी कॉम्बिनेशन आता है, जो भी कॉम्बिनेशन आता है, ये सारे कॉम्बिनेशंस पे अपन डिफरेंशिएट नहीं करते, अपने को सारे कॉम्बिनेशंस प्यारे हैं। तो एक बार मैं पीडीएफ खोल लेता हूँ।
ओके, ये है indifference curve. An indifference curve is a curve which represents all those combinations of two goods which give same satisfaction to the consumer. Consumer इन सब में डिफरेंशिएट नहीं करता। A B C D ये जो कॉम्बिनेशंस है अपने पास वन टू थ्री फोर वगैरह वगैरह, इसमें अपन डिफरेंशिएट नहीं करते, सारे के सारे कॉम्बिनेशन अपने को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन देते हैं। ठीक है, बहुत रियलिस्टिक है ये चीज और बहुत एक्सटेंसिवली यूज्ड होती है Economics में, तो इसलिए इसको पहले इंक्लूड किया जाता है। जिस जिसके पास भी ये नोट्स नहीं है इंडिफरेंस कर्व वाले, तो मेरे को पर्सनली मैसेज करो, मैं तुमको भेज दूंगा नोट्स। ठीक है, चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर अपने को रिवाइज करना है। मंडे को भी अपन और अच्छे से देखेंगे इस चीज को। तो ये इंडिफरेंस कर्व, उसके बाद अपन ने और एक चीज पढ़ी थी, वो है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। इसका फॉर्मूला क्या है दोस्तों, अगर आपको याद है, सही सही फॉर्मूला बताओ, फॉर्मूला क्या है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन का? सिंपल फॉर्मूला जो बताया था, जल्दी बताओ कमेंट्स में। ए देख, खाई माती लब्दी, फॉर्मूला उल्टा कर दिया पूरा की पूरा। सैक्रिफाइस अपॉन गेन, ये सेकेंड चैप्टर में कंज्यूमर बिहेवियर में ही सैक्रिफाइस अपॉन गेन। ठीक है, तो सिंपल है, सिंपल, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। चिल चिल चिल, जिसका भी नहीं हुआ ये चैप्टर, चिल रखो, थोड़ा शांति रखो, देखो ध्यान से। इंडिफरेंस कर्व मतलब एक ऐसा कर्व होता है जिसमें अपन अप, जो भी कॉम्बिनेशंस है अपने पास, वो सारे कॉम्बिनेशंस अपने को सेम सेटिस्फेक्शन देते हैं। कॉम्बिनेशन कितने अपने पास इस ग्राफ में देख सकते हैं आप, चार कॉम्बिनेशंस हैं और दो गुड्स कौन से कौन से, फूड और क्लोथिंग, ये दो गुड्स है अपने पास। कॉम्बिनेशन ए में आपको एक यूनिट फूड मिलता है और बारह यूनिट्स क्लोथिंग मिलते हैं। क्योंकि आप फूड ज्यादा खाना चाहते हैं इनिशियली, क्योंकि आपके पास क्लोथिंग ज्यादा है और फूड आप खाना चाहते हो, तो आप क्या करते हो, आप जो क्लोथिंग है उसको सैक्रिफाइस करते हो। जो कॉम्बिनेशन बी है इसमें देखो बारह यूनिट से क्लोथिंग अभी सिक्स यूनिट्स पे आ गया है और फूड जो है आपका ये एक यूनिट से बढ़ गया है। मतलब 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 मैं कहने की कोशिश ये कर रहा हूं कि आपने सब्सटीट्यूट किया क्लोथ को, क्लोथिंग को फूड के साथ सब्सटीट्यूट किया, और इसी के फॉर्मूला अपना निकलता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन कि कितने रेट से सब्सटीट्यूट किया। तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला है सैक्रिफाइस डिवाइडेड बाय गेन, ये इसका फॉर्मूला है। ठीक है, पूरा अच्छे से सॉल्व करते हैं, टेंशन मत लो, शांति रखो बस। क्लोथिंग आपने सैक्रिफाइस किया क्योंकि पहले बारह था, अभी छह हो गया है। जो नए बच्चे हैं स्पेसिफिकली वो आंसर दें। बारह यूनिट से अपन छह यूनिट्स पे आ गए, तो अपन ने कितना क्लोथिंग, कितने यूनिट्स क्लोथिंग सैक्रिफाइस किया, कितने यूनिट्स क्लोथिंग सैक्रिफाइस किया?
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। अपन ने छह यूनिट्स क्लोथिंग सैक्रिफाइस किया। तो <clears throat> ऊपर न्यूमरेटर में क्या लिखूंगा मैं? सैक्रिफाइस डिवाइडेड बाय गेन, ऐसा फॉर्मूला है। तो न्यूमरेटर में क्या लिखूंगा मैं? सिक्स डिवाइडेड बाय, आपको गेन क्या हुआ? आपको गेन फूड आइटम हुआ। फूड के कितने यूनिट्स गेन हुए आपको? पहले एक पे थे, अभी दो पे पहुंच गए। कमेंट्स में बताओ जल्दी कितना यूनिट गेन हुआ आपको फूड। बिल्कुल सही जवाब, आपको एक यूनिट फूड का गेन हुआ है। सिंपल। तो डिवाइडेड बाय वन आएगा यहाँ पे। इसका आंसर कितना आता है? Six divided by one is six. तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन कितना है आपका? मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है सिक्स। ये है फॉर्मूला। अभी फॉर्मूला का इंटरप्रिटेशन क्या है ये समझो। फॉर्मूला का इंटरप्रिटेशन क्या है? ये जो सिक्स आया है इसका मतलब क्या है, इंटरप्रिटेशन क्या है? इसका इंटरप्रिटेशन ये है, इस तरह से है कि एक unit for every one unit of food, for every one unit of food you are ready to sacrifice, you are ready to sacrifice six units of clothing. For every one unit of food you are ready to sacrifice six units of clothing. ये इसका मतलब है एमआरएस का, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। ठीक है, ये देखो यहाँ पे एमआरएस जो है अपना सिक्स आया है। ठीक है, तो और एक एग्जांपल लेते हैं, इसी एग्जांपल को कंटिन्यू करते हैं। बी से सी की तरफ जाते हैं और अब आप लोग कैलकुलेट करके मुझे प्राइवेटली आंसर दो, एवरीवन में मत डालो, पब्लिकली मत डालो, सब जो नए बच्चे हैं वो सब प्राइवेटली आंसर दो। ठीक है, बी से सी पे जा रहे हैं, सैक्रिफाइस कितना हो रहा है उसको डिवाइड करना है आपको गेन के साथ। तो सैक्रिफाइस कितना है डिवाइडेड बाय गेन, कैलकुलेट करो और मुझे बताओ कमेंट्स में क्या क्या आंसर आ रहे हैं आपके। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। एमआरएस जो है आपका वो टू आएगा, सिक्स माइनस फोर टू आया और यहाँ पे एक यूनिट फूड आपको गेन हुआ है। अगेन इसका मतलब क्या है, ये जो टू आया है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि for every unit, every one unit of food अभी आप कितने यूनिट सेक्रीफाइस कर सकते हैं क्लोथिंग का? कितने यूनिट सेक्रीफाइस कर रहे हैं आप क्लोथिंग का? बताओ बताओ बताओ, कितने यूनिट सेक्रीफाइस कर रहे हो क्लोथिंग? सही जवाब, सही जवाब। आप एक यूनिट फूड के लिए अभी आप दो यूनिट्स ही सेक्रीफाइस कर रहे हो। पहले छह किया, अभी क्योंकि आपके पास फूड इंक्रीज हो रहा है तो अभी आप कम सेक्रीफाइस करोगे। और लास्ट में देखो यहाँ पे सी टू डी वाला कॉम्बिनेशन है, इसको देखो गौर से। क्लोथिंग है चार, अभी क्लोथिंग हो गया है थ्री और यहाँ पे फूड एक यूनिट से इंक्रीज हुआ है। कॉम्बिनेशन अच्छे से देखो और एमआरएस बताओ कितना आ रहा है प्राइवेटली अगेन एवरीवन।
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। हर्षदा, पिंकिता एंड शाहीन, बिल्कुल सही जवाब, वेरी गुड <clears throat> वेरी गुड। तो ये है थर्ड सी टू डी वाले कॉम्बिनेशन का बेसिकली एमआरएस, जिसमें आप क्या कर रहे हैं, आप ये पता लगा रहे हैं कि अभी इस सिनारियो में आप एक यूनिट फूड गेन करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही यूनिट क्लोथिंग सेक्रीफाइस करने को तैयार है। ये है सिंपल इंडिफरेंस कर्व का थ्योरी, जिसमें ओ हेतल, ओ हेतल दीदी, आप इधर इधर चैटिंग कर रहे हैं मेरे साथ, आपको मैसेज कोई और कर रहा है, ध्यान से देखो जरा, नाम पढ़ते जाओ ऊपर। <laughs> तो ये है इंडिफरेंस कर्व, जिसमें अपन इंडिफरेंट रहते हैं, मतलब बेसिकली भेदभाव नहीं करते हैं, किसी भी कॉम्बिनेशन में भेदभाव नहीं होता। तो ये थी कहानी इंडिफरेंस कर्व की, ठीक है। सिर्फ इतना इतना पार्ट पढ़ना है आपको, क्योंकि आपका जब भी लेक्चर होगा आगे इंडिफरेंस कर्व में आपको समझा दिया जाएगा क्या क्या होता है इंडिफरेंस कर्व, ठीक है। लेकिन अभी सिर्फ ये पार्ट और ये पार्ट पढ़ो, एमआरएस वाला, सिंपल। और यहाँ पे एक एक्टिविटी है, इसको वापस से करो जो अपन ने कर ली ऑलरेडी, लेकिन फिर भी कर लेना तुम, ठीक है। तो जिस जिसके पास भी पीडीएफ नहीं है वो मेरे को मैसेज करो, I will send you the PDFs. Okay then I guess we are done for the day. चलो फिर मिलते हैं मंडे को, कल परसों छुट्टी है कि नहीं, फुल हवा करेंगे बच्चे। <laughs> अरे बाप रे बाप रे बाप रे, कुछ बच्चे तो फुल ब्लैकमेल कर रहे हैं, अयो। अरे कौशल आराम से चले जा तू, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जा जा पटकन जा, निवांत संपलेलं आहे आपलं लेक्चर।